हेलो फ्रेंड्स, आज फिर British Institute karera आपके लिए लाया है टेंस की सीरीज में एक और टेंस। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। इससे पहले लगभग नौ वीडियो टेंसेस के अप, अप, अपलोड हो चुके हैं। आप लोग चाहें तो उसके वीडियो भी देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आज हम सीखने वाले हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। तो चलिए देर नहीं करते हैं, शुरू करें। सबसे पहले इसकी पहचान जानते हैं। इस काल के वाक्यों में किसी कार्य का जारी रहना भविष्य काल में पाया जाता है तथा वाक्यों के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आदि शब्द होते हैं। मतलब भविष्य काल में कोई काम जारी यानी कोई चीज़ हो रही होगी, अभी नहीं लेकिन हो रही होगी, यानी हो रहा होगा, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, मतलब कोई काम जारी होगा लेकिन अभी नहीं, भविष्य में होगा। चलिए देखते हैं सेंटेंस कैसे बनते हैं और उसके लिए हेल्पिंग वर्ब की क्या स्ट्रैटेजी है। देखिए, कर्ता के रूप में आई एवं वी होने पर हेल्पिंग वर्ब के रूप में शैल बी का प्रयोग किया जाएगा, यानी कि सब्जेक्ट I और वी होगा तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब शैल बी का प्रयोग होगा तथा शेष सभी कर्ताओं के साथ will be का प्रयोग किया जाएगा। आई वी के साथ शैल बी, बाकी सबके साथ will be, और मुख्य क्रिया की फोर्थ फॉर्म यानी I N G form का प्रयोग किया जाएगा, यानी I N G form हमारी चलेगी, जैसे गोइंग, प्लेइंग, ईटिंग, इट्सी। चलिए अब देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस कैसे बनाना है। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर विल या shall plus be, will be या शैल बी, मेन वर्ब की I N G form, object और ई टी सी। अब देखते हैं सेंटेंस कैसे बनता है। चलिए, बच्चे कक्षा में खेल रहे होंगे तो सेंटेंस बनेगा children will be playing in the class. Will be आया क्योंकि चिल्ड्रन है, अगर आई और वी होता तो यहाँ पर शैल भी होगा, जैसा कि आगे के उदाहरण में आप देख सकते हैं। Children will be playing in the class. हम इस समय नगर से आ रहे होंगे, यानी अभी नहीं, भविष्य में, आने वाले समय में। तो सेंटेंस बनेगा we shall be coming from town this time. We shall be coming from town this time. We के साथ शैल बी। मोहित नया गीत तैयार कर रहा होगा। Mohit will be composing a new song. Mohit will be composing a new song. पक्षी आसमान में उड़ रहे होंगे। Birds will be flying in the sky. Birds will be flying in the sky. तुम्हारा भाई शतरंज खेल रहा होगा। Your brother will be playing chess. Your brother will be playing chess. चलिए अब देखते हैं नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस में नॉट बीच में आएगा, यानी will not be और शैल not be. Subject के बाद विल और शैल के बाद नॉट आएगा, उसके बाद बी लगेगा, फिर मेन वर्ब की I N G, object और ई टी सी।
एग्जाम्पल समझते हैं, बच्चे कक्षा में नहीं खेल रहे होंगे। Children will not be playing in the class. Sentence वही है, बस हमको इसमें नेगेटिव की फीलिंग देनी थी, इसलिए नॉट इसमें स्पेशली लगाया गया है। Children will not be playing in the class. हम इस समय नगर से नहीं आ रहे होंगे। We shall not be coming from town this time. We shall not be coming from town this time. Mohit नया गीत तैयार नहीं कर रहा होगा। Mohit will not be composing a new song. Mohit will not be composing a new song. पक्षी आसमान में नहीं उड़ रहे होंगे। Birds birds will not be flying in the sky. Birds will not be flying in the sky. तुम्हारा भाई शतरंज नहीं खेल रहा होगा। Your brother will not be playing chess. Your brother will not be playing chess. चलिए अब देखते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस। और इंटेरोगेटिव में सबसे पहले सिंगल इंटेरोगेटिव, और सिंगल इंटेरोगेटिव वो सेंटेंस होते हैं जो हिंदी में क्या शब्द से शुरू होते हैं। इंटेरोगेटिव सेंटेंस हमेशा से ही हेल्पिंग वर्ब से बनते हैं, बस डबल इंटेरोगेटिव होने पर क्वेश्चन वर्ड सबसे पहले लिख दिया जाता है। तो सबसे पहले सिंगल इंटेरोगेटिव समझते हैं। यहाँ पर विल और शैल का प्रयोग सबसे पहले होगा, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद बी, यानी will be और शैल बी आगे कभी नहीं आएगा। Will subject be या फिर shall subject be plus main verb की आईएनजी फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ईटीसी और क्वेश्चन मार्क लगाकर सेंटेंस बनेगा। देखिए एग्जाम्पल, क्या सोहन पत्र की नकल कर रहा होगा? क्या सोहन पत्र की नकल कर रहा होगा? विल सोहन बी, विल पहले आया, सोहन के बाद बी आया है। Will Sohan be copying the letter, copy मतलब नकल करना, कॉपिंग द लेटर. क्या किसान खेत में बीज बो रहा होगा? Will farmer be sowing seeds in the field. Will farmer be sowing seeds in the field. क्या पिताजी ऑफिस में काम कर रहे होंगे? Will father be working in the office. Will father be working in the office. क्या नेताजी मंच पर भाषण दे रहे होंगे? क्या नेताजी मंच पर भाषण दे रहे होंगे? Will leader be delivering speech on the stage. Will leader be delivering speech on the stage. क्या गाय पानी पी रही होगी? Will cow be drinking water. Will cow be drinking water. आपने इन सारे सेंटेंस में देखा कि सबसे पहले विल का प्रयोग हुआ है, फिर सब्जेक्ट और उसके बाद बी आया है। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग डबल इंटेरोगेटिव की तरफ। सेंटेंस बिल्कुल वही रहेगा, बस क्वेश्चन वर्ड सबसे पहले आएगा और हिंदी के वाक्यों में प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के शुरू में नहीं आता है, बीच में आता है, इसीलिए सबसे पहले उसी की इंग्लिश लिखी जाती है। फार्मूला क्या होगा? क्वेश्चन वर्ड, फिर आएगा विल सेल, फिर सब्जेक्ट, फिर बी, मेन वर्ब की आईजी फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ईडीसी और क्वेश्चन मार्क लगाकर सेंटेंस।
सोहन पत्र की नकल क्यों कर रहा होगा? सोहन पत्र की नकल क्यों कर रहा होगा? Why will Sohan be copying the letter? Why will Sohan be copying the letter? किसान खेत में बीज, किसान खेत में बीज क्यों बो रहा होगा? Why will farmer be sowing seeds in the field? Why will farmer be sowing seeds in the field? पिताजी ऑफिस में काम क्यों कर रहे होंगे? Why will father be working in the office? Why will father be working in the office? Netaji मंच पर कैसा भाषण दे रहे होंगे? How will leader be delivering speech on the stage? How will leader be delivering speech on the stage? गाय पानी कहाँ पी रही होगी? Where will cow be drinking water? Where will cow be drinking water? चलिए अब और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। ये सेंटेंस आपकी और हेल्प करेंगे चीज़ों को समझने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नौकरानी कौन से कपड़े धो रही होगी? Which clothes will maid, maid मतलब नौकरानी, which clothes will maid be washing? Which clothes will maid be washing? बच्चे कितनी बार आइसक्रीम खा रहे होंगे? How many times will children be taking ice cream? How many times will children be taking ice cream? हम वहाँ किसका इंतज़ार कर रहे होंगे? Whom shall we, whom shall we be waiting there? Whom shall we be waiting there? खिलाड़ी मैदान में कौन सा खेल खेल रहे होंगे? Which game will players be playing in the ground? Which game will players be playing in the ground? रेलगाड़ी कितने बजे प्लेटफॉर्म पर आ रही होगी? Which time will train be arriving at the platform? Which time will train be arriving at the platform? ये और सेंटेंस थे। आई होप आपने इन सेंटेंस के माध्यम से और अच्छे से समझ लिया होगा और मुझे आशा है कि इस पूरे वीडियो में आपने फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस को अच्छे से समझा होगा। तो बच्चों जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी अपने मोबाइल पर पाएँ। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।